हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ crispy crunchy pyaj ke pakode। इसे kanda bhajia भी कहा जाता है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट और देखते हैं किस तरह से बनेंगे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे ले लिया हमने दो प्याज। तो इस तरह से पहले तो हम बीच में से काट देंगे प्याज को, और ये जो बीच का पार्ट है इसके गठान वाला, ये हम निकाल देंगे। इस तरह से हमें इसको निकाल देना है। दोस्तों ये निकालने का कारण यही होता है कि ये जब प्याज आपका कट-, काटेंगे हम तो एक एक प्याज खिला खिला आएगा। तो इस तरह से सभी प्याज के हमने ये साइड की जो गांठ होती है वो निकाल देंगे। तो चलिए इस तरह से निकालने के बाद अब इसे लंबा लंबा काट लेंगे। इस तरह से इसे लंबे लंबे काट लेने हैं लच्छे की तरह से। आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं, पर हम इसे लंबे लंबे बनाएँगे। kanda bhajia बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए ये सारे खिल चुके हैं। ये देखिए इसी तरह से खिल जाते हैं। जब खोलेंगे तो आप पूरे प्याज खुल जाएँगे। तो यहाँ पे ये प्याज हमारे तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पे लिया है हमने एक बड़े बाउल में पानी। तो पानी से इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। जितना भी इसका कड़वापन होगा वो भी निकल जाएगा और इसकी गंदगी भी सारी निकल जाएगी। तो इस तरह से अच्छे से मल मल के इसे वॉश कर लेना है। तो वॉश कर लिया है हमने। ये देखिए प्याज हमारा कितना खिला खिला सा हो गया है। तो एक एक दाना जो है हमारा निकल जाता है। तो यहाँ पे हमने लिए एक बड़ा चम्मच बेसन का और आधा चम्मच बेसन का हम और लेंगे इसमें। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब डाल, से डाल सकते हैं। तो स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, यहाँ पे डालेंगे धनिया पाउडर, आमचूर पाउडर। यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा किचन किंग और थोड़ा सा लेंगे हम हल्दी पाउडर। सौंफ का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें, सौंफ डालेंगे और साथ में डालेंगे अजवाइन। और यहाँ हमने ली है कटी हुई हरी मिर्च, हमने लाल मिर्च भी डाली है। तो आप अपने हिसाब से मिर्च का बैलेंस कर लीजिएगा। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च कम रखिएगा। तो चलिए पहले इसे हम अच्छे से हाथ से इसे मिला लेंगे। इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो हमारे प्याज के अंदर मॉइस्चर होगा वो सारा बेसन के साथ कोट कर देंगे। ज़रूरत के हिसाब से ही हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ रही है बिल्कुल हल्का सा एक चम्मच हमने पानी लिया है यहाँ पे। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ढीला नहीं होना चाहिए बैटर। देखिए ये होना चाहिए, इस तरह से होना चाहिए। और बेसन भी हमें ज़्यादा नहीं डालना कि इतना नहीं डालना कि हमें प्याज बिल्कुल नज़र आना चाहिए इसमें। तो ये तेल हमारा यहाँ पे गर्म हो गया। तो चलिए बैटर लेके छोटे-छोटे पकोड़े हम इसके अंदर डाल देंगे। तो इस तरह से हमने छोटे-छोटे पकोड़े डाल देने हैं इसके अंदर। तो अलट पलट के इसे अच्छे से फ्राई करेंगे क्रिस्पी होने तक। तो यहाँ पे किसी भी चम्मच की मदद से आप इस पे तेल थोड़ा-थोड़ा सा डाल सकते हैं। तो देखिए कलर इसका चेंज होता जा रहा है। ये गोल्डन और क्रिस्पी होने तक हम इसको फ्राई करेंगे।
तो इसी तरह से हमें फ्राई करना है और फ्लेम जो है हमारा मीडियम होना चाहिए, ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए, नहीं तो पकौड़े बाहर से पक जाएँगे, अंदर से कच्चे रह जाएँगे। तो चलिए इसे किसी चम्मच की मदद से हम इसे पलट लेंगे और दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ देखिए गोल्डन कलर हो आ चुका है इसमें, तो इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें इसे निकाल लेना है। अब हम निकाल लेंगे इसे टिश्यू पेपर के ऊपर, तो जितना भी इसका एक्सेस ऑयल होगा वो निकल जाएगा। तो बनकर तैयार है हमारे crispy क्रंची से पकोड़े। तो करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो चलिए बनकर तैयार हो गए हैं दोस्तों हमारे बहुत ही टेस्टी से क्रिस्पी से क्रंची से प्याज के पकोड़े। इसे प्याज की भजिया भी कहा जाता है। तो यहाँ मैंने चार से पाँच हरी मिर्च भी फ्राई करी है इसके साथ और इसको करा है चटनी के साथ हरी वाली सर्व। तो ये रेसिपी एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक।